नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं। अम्फान चक्रवात बीस मई को दीघा के तट से टकरा चुका है और अम्फान ने अपना विकराल रूप दिखाने लगा है। पीएम मोदी खुद पूरे मामले पर नज़र बनाए हुए हैं और कई मीटिंग भी ले चुके। अम्फान के कारण पश्चिम बंगाल में कई पेड़ उखड़ गए और मकान क्षतिग्रस्त हो गए। वहीं अम्फान चक्रवात के कारण बंगाल में तीन और उड़ीसा में दो की मौत हो चुकी है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार आज अम्फान का असर झारखंड में दिखा। अम्फान की अधिकतम रफ्तार जमशेदपुर में तैंतालीस किलोमीटर रही। वहीं कोल्हान प्रमंडल के सरायकेला खरसावां में बारिश भी हो रही है। आज दिन भर बादल छाए रहेंगे। बोकारो जिला के चास में बारिश भी होती रहेगी। रांची में संक्रमण की जांच डोर टू डोर। खबरों के अनुसार देश भर में आरटीपीसीआर के जरिए संक्रमण सैंपल कलेक्शन के पंजीकरण की प्रक्रिया शुरू होने के साथ ही रांची में भी शिविर के साथ साथ डोर टू डोर सैंपल की जा रही है। यह सिर्फ कंटेनमेंट जोन में उपायुक्त के निर्देशानुसार की जा रही है। झारखंड में आज बयालीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जिसमें गढ़वा से अठारह, जमशेदपुर से नौ, हजारीबाग से छः, कोडरमा से पाँच, गिरिडीह से दो, गुमला से एक, सरायकेला से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या दो सौ अड़तालीस से बढ़कर दो सौ नब्बे हो गई, जबकि एक सौ उनतीस लोग स्वस्थ हुए और तीन की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख बारह हज़ार पंद्रह है, जबकि पैंतालीस हज़ार चार सौ बाईस लोग स्वस्थ हुए और चौंतीस सौ चौंतीस लोगों की मृत्यु हो गई। निजी स्कूल फीस का मामला मुख्यमंत्री के हाथ। खबरों के अनुसार झारखंड में निजी स्कूल द्वारा लॉकडाउन के दौरान फीस वसूली से मुक्ति दिलाने का मामला अब मुख्यमंत्री Hemant Soren के हाथ में है। शिक्षा विभाग ने प्रस्ताव को मुख्य सचिव के माध्यम से मुख्यमंत्री को भेजा था। शराब का दाम बढ़ा बीस से पच्चीस प्रतिशत तक। खबरों के अनुसार झारखंड में लॉकडाउन चार पॉइंट ज़ीरो के दौरान मिले छूट से शराब का दुकान खोल दिया गया है। लोग शराब खरीदने के चक्कर में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी भूल चुके हैं। शराब की होम डिलीवरी भी जोमेटो से की जा रही है। इसके लिए पचास रुपये अतिरिक्त फीस देना होगा। जांच के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। खबरों के अनुसार एन आई सी रांची के जिला सूचना विज्ञान पदाधिकारी शिव बनर्जी ने बताया कि पूरे देश में लागू की गई गाइडलाइन व्यवस्था को लागू करने के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा प्रशिक्षण दिया गया। अब सभी व्यक्तियों के सैंपल टेस्ट का पंजीकरण ऐप के माध्यम से ऑनलाइन किया जाएगा और ऑफलाइन व्यवस्था फिलहाल बंद किया जाएगा।
आंध्र प्रदेश में फंसे चार सौ अस्सी मजदूर, मुख्यमंत्री को किया ट्वीट। खबरों के अनुसार आंध्र प्रदेश के हीरोकोटा में फंसे चार सौ अस्सी लोग जो झारखंड के हैं, मुख्यमंत्री Hemant Soren से ट्वीट कर मदद मांगी। मजदूरों का कहना है कि हमने पंजीकरण भी कराया पर अब तक कोई भी सूचना नहीं मिल पाया है। कोडरमा में स्टेशन पर मालगाड़ी पटरी से उतरी। खबरों के अनुसार कोडरमा स्टेशन के पास बुधवार की सुबह एक मालगाड़ी पटरी से उतर गई। मालगाड़ी के गार्ड बोगी का पहिया पटरी से उतर गया। यह हादसा लूप लाइन में हुआ है। मुख्यमंत्री ने कहा, मजदूरों की जान बचाना पहली प्राथमिकता। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि सबसे पहले प्राथमिकता है कि हमारे मजदूर की जान कैसे बचे। आए दिन मजदूरों की मौत की खबर मिल रही है जो काफ़ी चिंतनीय है। इस पर सरकार मंथन कर रही है। उन्होंने कहा कि धीरे धीरे हम प्रवासी साथियों को घर पहुंचाएंगे। मुख्यमंत्री ने ई कॉमर्स कंपनियों को मिली छूट को वापस लिया। खबरों के अनुसार झारखंड में ई कॉमर्स कंपनियों के कार्यों को पूरी छूट नहीं मिलेगी। पूर्व की अनुमति ही ई कॉमर्स कंपनियों को जारी रहेगी। यह बात मुख्यमंत्री ने प्रोजेक्ट भवन में कही। मजदूरों का पैसा वापस लौटाए मुख्यमंत्री। खबरों के अनुसार आजसू अध्यक्ष सुदेश महतो ने दूसरे राज्यों में फंसे प्रवासी मजदूरों की हालत पर चिंता जताई है। उन्होंने मुख्यमंत्री Hemant Soren से अपील करते हुए कहा कि ट्रकों, बसों और अन्य गाड़ियों से घर लौट रहे प्रवासी मजदूरों को सरकार पैसा वापस करे। इकतीस मई तक सभी दुकानें धीरे धीरे खुलेंगी। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने प्रोजेक्ट भवन स्थित कार्यालय में बैठक कर जानकारी देते हुए बताया कि प्रदेश में आवश्यकता अनुसार गतिविधियां शुरू की जा रही है। इसे चरणबद्ध तरीके से इकतीस मई तक सभी वस्तुओं का दुकान खोलने की अनुमति दी, दी जाएगी। बोकारो में चक्रवाती तूफान अम्फान के संभावित खतरे को देख टी टी पी एस की एक यूनिट बंद। खबरों के अनुसार अम्फान की तीव्रता व संभावित खतरे को देखते हुए thermal power station T T P S की एक यूनिट बंद कर दी गई है। चतरा में कमांडर गिरफ्तार। खबरों के अनुसार चतरा पुलिस ने माओवादी दस्ता में ननकू गंजू को गिरफ्तार किया है। एस पी ऋषभ झा को मिली गुप्त सूचना पर यह जानकारी दी। झारखंड हाई कोर्ट में पहली पेपरलेस कार्यवाही। खबरों के अनुसार झारखंड हाई कोर्ट ने राज्य में न्यायिक इतिहास में पहली बार पूरी कार्यवाही किसी भी प्रकार के कागज के प्रयोग के बिना संपन्न की। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से दो मामले का निपटारा किया। मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रविरंजन की पीठ ने डिजिटल याचिका पर प्रतिपक्ष का जवाब और फिर उस पर प्रति उत्तर देकर मामलों की सुनवाई की।
कोडरमा में पशु तस्करी का धंधा। खबरों के अनुसार लॉकडाउन में कोडरमा के रास्ते पशु तस्करी का धंधा जोर शोर से चल रहा है। बुधवार को तीन ट्रक जब्त किए गए। इस सभी ट्रकों पर मवेशियों को जैसे तैसे लादकर ले जाया जा रहा था। संक्रमण वॉरियर्स के लिए बीट the हिल अभियान। खबरों के अनुसार सेटेविटा अस्पताल ने संक्रमण वॉरियर्स के लिए बीट the हिल अभियान चलाया, जिसके तहत लॉकडाउन के दौरान शहर में ड्यूटी कर रही रांची पुलिस के जवानों और संक्रमण योद्धाओं के बीच शीतल जल और ग्लूकोज का वितरण किया गया। संक्रमण और उग्रवाद से लड़ने के लिए कैबिनेट का फैसला। खबरों के अनुसार बीस मई बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में सरकार ने संक्रमण से पीड़ित लोगों के इलाज व उससे जुड़ी खर्चों के लिए सौ करोड़ रुपए की स्वीकृति दे दी है। सरकार ने कई और महत्वपूर्ण प्रस्तावों को मंजूरी दी। इसमें विकास योजनाओं के लिए नाबार्ड से तीन सौ तैंतीस करोड़ रुपए कर्ज लेने की स्वीकृति देने का अलावा छह जिलों में एक एक I T I खोलने की स्वीकृति भी दी है। कैबिनेट के फैसले के आलोक में रांची, खूंटी, रामगढ़, सिमडेगा, दुमका और गिरिडीह में I T I खोले जाएंगे। इसके लिए पाँच पॉइंट सेवन फोर करोड़ रुपए की स्वीकृति दे दी गई है। हाई कोर्ट में तीन सौ पंचानवे केस की सुनवाई, एक सौ तेरह निष्पादित। खबरों के अनुसार लॉकडाउन में बुधवार को हाई कोर्ट में तीन सौ पंचानवे केस की सुनवाई हुई, जिसमें एक सौ तेरह मामलों का निष्पादन किया गया। सभी केस की सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा की जा रही है। अम्फान को लेकर डी सी का आदेश, कच्चे मकानों में न रहें। खबरों के अनुसार बंगाल की खाड़ी में उठा चक्रवाती तूफान अम्फान उड़ीसा होते हुए अगले अड़तालीस घंटा में झारखंड में प्रवेश कर सकता है। इसे देखते हुए रांची उपायुक्त राय महिमापत ने सभी बी डी ओ सी ओ को निर्देश दिया है कि वे इस तूफान को लेकर लोगों को सतर्क करें। उपायुक्त ने कहा कि लोगों को कच्चे मकानों से निकालकर स्कूल, भवन, पंचायत में शिफ्ट करने की व्यवस्था करें। रिम्स में होने वाली नियुक्ति रद्द करे बंधु तिर्की। खबरों के अनुसार विधायक बंधु तिर्की ने रिम्स की नियुक्तियां में अनुसूचित जनजाति की आरक्षण में उल्लंघन के संबंध में मुख्यमंत्री Hemant Soren को पत्र लिखा और सी एम से नियुक्ति रद्द करने की मांग का आग्रह किया। लॉकडाउन चार पॉइंट ज़ीरो में छूट उचित नहीं, मेयर आशा लकड़ा। खबरों के अनुसार मेयर आशा लकड़ा ने कहा कि राज्य सरकार लॉकडाउन चार पॉइंट ज़ीरो में कुछ छूट दी है जो उचित नहीं है। सरकार को कम से कम केंद्र सरकार के दिशा निर्देश के तहत इकतीस मई तक लॉकडाउन का सख्ती से पालन करना चाहिए था। हाईवे पर चौरानवे जगहों पर खुलेगी किचन। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि प्रवासी के लिए राज्य की सीमा में हाईवे पर प्रत्येक बीस किलोमीटर पर किचन खोलने की कार्य जारी है। अभी तक ऐसे किचन खोलने के लिए चौरानवे जगहों पर चिन्हित किया गया है।
एक जून से चलने वाली यात्री ट्रेनें की टिकट बुकिंग आज से। खबरों के अनुसार रेलवे ने एक जून से दो सौ यात्री ट्रेन शुरू कर रही है, जिसका टिकट बुकिंग आज से शुरू की जाएगी, जिसमें रांची से पटना और नई दिल्ली से पटना ट्रेन भी सम्मिलित है। जो भी मजदूर घर लौटना चाहते हैं टिकट बुकिंग करा ले। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.